Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग। G20 की मीट चल रही है बेंगलोर के अंदर, क्या उसके अंदर crypto को बैन कर दिया? क्या वहाँ पे ये चर्चा चल रही है कि crypto को बैन कर देते हैं, राइट? काफ़ी सारे ऐसे आप न्यूज़ आर्टिकल्स, काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस और you know काफ़ी सारे ऐसा कंटेंट देख रहे होगे जहाँ पे आपको कन्फ्यूजन हो रही होगी। तो इस वीडियो के अंदर हमेशा की तरह यार अपना काम यह है कि एक्चुअल फैक्ट्स आपको बताना कि बात क्या है और G20 के अंदर हुआ क्या। देखिए ये सब ये बहुत ज़रूरी है समझना, क्योंकि मैं जानता हूँ कि इतना सारा इन्फॉर्मेशन है, आर्टिकल्स हैं, न्यूज़ आर्टिकल्स पेपर के अंदर आ रहा है, you know Twitter पे, यूट्यूब पे। एक्चुअल में G20 के अंदर हुआ क्या, ये किसी ने समझने की कोशिश करी? मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको समराइज करके के, करके बताऊंगा कि G20 के अंदर आखिर हुआ क्या, जो गवर्नमेंट की प्रेस रिलीज है उसके अंदर क्या हुआ, crypto को बैन करने की बात हुई है नहीं हुई है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और बहुत ही समराइज फॉर्म में छोटे से you know video के अंदर मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। अगर आप crypto में डील करते हो और अगर आपको रेगुलेशन के ऊपर you know ये जानना है कि एक्चुअल में हो क्या रहा है दुनिया में और क्या टेक है गवर्नमेंट का, G20 का क्या टेक है, तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है और आपकी कन्फ्यूजन भी दूर, दूर हो सकती है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ऐसे माहौल के अंदर काफ़ी सारा you know confusion पैदा होता है और क्योंकि बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके से न्यूज़ को डिकोड कर रहे होते हैं, ठीक है। राइट, तो मैं इसको शेयर करने की कोशिश करता हूँ स्क्रीन को and then let's let's do it, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आप देखो हमेशा की तरह ये अगर आप देखो सिर्फ G20 crypto डालो, इस टाइम हर एक मीडिया प्लेटफॉर्म इसको कवर कर रहा है कि G20 और crypto, G20 और crypto, राइट। आप देखो कि इस तरह की हेडलाइंस भी आ रही है, ban on crypto emerges, right. तो ये आपकी आपकी प्रॉब्लम नहीं है, इस तरह का माहौल बनाया जाता है इन, इन दिनों में कि यार, क्योंकि इससे ना क्या होता है कि आदमी को पैनिक होता है, फिर वो जाता है और वो वो देखने की कोशिश करता है कि यार एक्चुअल में हुआ क्या, ठीक है। चाहे रॉयटर्स की खबर देख लो, Indian Express, Economic Times, Hindu, Money Control, Indian Express, Coin Desk, आप नाम लो, हर एक मीडिया आउटलेट इसको कवर कर रहा है, राइट। यहाँ तक कि जो गवर्नमेंट की एक ये जो G20 के अंदर जो डिस्कशन हो रही है, G20 के अंदर जो मीटिंग हुई, जो ये दो दिन चली, तो इसके अंदर क्या है कि जो भी आउटकम हुआ उसका एक प्रेस रिलीज भी जारी किया जाता है। तो गवर्नमेंट ने कल यहाँ एक प्रेस रिलीज भी जारी किया था फाइनेंस मिनिस्ट्री ने, जिसको 25 फरवरी कल एक बजे ये रिलीज हुआ था। और इसका हेडलाइन ये था कि panel discussion on policy perspective debating the road to policy consensus on crypto assets under G20 India presidency. मैं आपको बता दूं कि इंडिया के पास G20 की इस साल जो है प्रेसिडेंसी है। G20 है क्या, थोड़ा सा इसको भी समझ लेते हैं शॉर्ट में। G20 अगर आप देखो तो दुनिया के उन्नीस कंट्रीज हैं और एक यूरोपियन यूनियन है। तो यूरोपियन यूनियन का मतलब यूरोप आ गया और उन्नीस कंट्रीज हैं, तो ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज, मतलब आप सोचो दुनिया की पिचासी परसेंट जो ग्लोबल जीडीपी है वो इन कंट्रीज़ के पास है। 75% ग्लोबल ट्रेड जो है दुनिया का वो इन कंट्रीज़ के पास है, इस G20 के पास है। और दुनिया की 2/3 जो पॉपुलेशन है वो भी इन देशों के पास है। तो आप सोचो कि मतलब ऑलमोस्ट पूरा पूरा दुनिया कवर हो गई ना, पूरी दुनिया कवर हो गई, 2/3 ऑफ पॉपुलेशन, 75% ग्लोबल ट्रेड, 85% जीडीपी इन देशों के पास है। जो भी ये देश एक बार ही डिसाइड कर लेंगे मिलके crypto के लिए, ऑलमोस्ट आप सोचोगे अगर वो सब जगह वो कहीं ना कहीं वो चीज़ें लागू हो जाएंगी, ठीक है। अब इन देशों ने मिलके करा क्या, इस प्रेस रिलीज में लिखा क्या है, राइट। उसको मैंने क्या करा कि सारा ये डिटेल पढ़ने के बाद एक थ्रेड फॉर्म में बनाया ट्विटर पे। अगर आप मुझे ट्विटर पे फॉलो नहीं करते हैं, ट्विटर पे आपका अकाउंट होना चाहिए। ये मेरा ट्विटर आईडी है, S I M P L Y simply Kashif, K A S H I F. इस पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इमीडिएटली इसको ब्रेक डाउन किया। इस थ्रेड को ऑलमोस्ट 8300 व्यूज़ हो चुके हैं, राइट। दो बजे, मैंने दो घंटे पहले ये डाला था, तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है। क्योंकि होता क्या है कि इतनी सारी न्यूज़ के अंदर अचानक आप इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके बता दो तो लोगों को पसंद आता है कंटेंट। हुआ क्या है मीटिंग, मीटिंग के अंदर मैं 10 पॉइंट के अंदर आपको बता देता हूँ, ठीक है। सो बेसिकली क्या था कि G20 की प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है, तो इंडिया ने आईएमएफ को बोला कि आप जो है एक पैनल डिस्कशन इनिशिएट करिए, ठीक है। तो प्रेसिडेंसी है तो इंडिया आईएमएफ को बोल सकता है। ये सबसे बड़ी पावर की बात ये है ना कि इंडिया ने आईएमएफ को बोला कि भाई इस G20 मीटिंग के दौरान, बैंगलोर के दौरान हम लोग चाहते हैं कि एक डिस्कशन पेपर आप प्रिपेयर करो, एक टॉपिक प्रिपेयर करो जिसके ऊपर चर्चा होनी चाहिए। टॉपिक क्या है? टॉपिक है जी पॉलिसी पर्सपेक्टिव क्या होना चाहिए, debating the road to policy consensus on crypto assets. Crypto assets के ऊपर एक चर्चा होनी चाहिए कि इसके ऊपर एक कंसेंसस कैसे बनाए एक पॉलिसी पे। crypto की एक पॉलिसी होनी चाहिए जो G20 के मेंबर सारे फॉलो करें, इसके ऊपर एक कंसेंसस होना चाहिए। इस इसका लार्जर टॉपिक का जो डिस्कशन का मतलब ये था कि एक तो कंसेंसस बनाए crypto कॉन्सिक्वेंसेस। तो पहला ऑब्जेक्टिव था कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं crypto अडॉप्शन के on the internal and external stability of country's economy. जो देश की इकोनॉमी है उसकी स्टेबिलिटी पे क्या असर होगा crypto का, और दूसरा कि इम्पैक्ट क्या होगा उसका फाइनेंशियल सिस्टम पे, राइट, crypto का। इसके अंदर मेजरली पांच पॉइंट कवर किए गए। इसके अंदर पांच पॉइंट जो कवर किए गए वो था crypto टैक्सेशन के टैक्सेस कैसे हम इवैल्यूएट करें crypto के। नंबर दो, crypto को क्लासीफाई कैसे करें, तो कई तो इसको स्टेबल कॉइन क्या होते हैं, जो बाकी crypto एसेट्स हैं जो बैक्ड नहीं है किसी रियल वर्ल्ड एसेट से, उनको कैसे ट्रीट करें, उनको कैसे क्लासीफाई करें, राइट। तो इस तरीके से इसको क्लासिफिकेशन करने की कोशिश की गई। तीसरा, बेनिफिट और रिस्क क्या है crypto एसेट्स के, ठीक है, macro economic policy questions crypto के रिगार्डिंग, और financial stability issues and regulatory responses क्या होने चाहिए। तो बेसिकली क्या था, ये पैनल डिस्कशन इंडिया ने प्रपोज किया, आईएमएफ को बोला, आईएमएफ ने ये पैनल डिस्कशन करवाया, उसके दो लार्जर ऑब्जेक्टिव थे, उसके अंदर ये चार पांच पॉइंट कवर किए गए। यहाँ तक क्लियर हो गया।
तो इस पैनल डिस्कशन के अंदर बेनिफिट ऑफ crypto पहले डिस्कस हुए। बेनिफिट में cheaper and faster cross border payments के लिए यूज होता है crypto, more integrated financial markets, ठीक है, और इंक्रीज्ड फाइनेंशियल इंक्लूजन के ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो बैंकलेस हैं दुनिया में, जिनके पास बैंकिंग प्रणाली अभी तक नहीं पहुंची है, तो उनको भी इंक्लूड किया जा सकता है क्योंकि स्मार्टफोन और इंटरनेट के थ्रू। और डीफाई के बारे में बात की गई। और ये क्लेम्स जो हैं they are yet to be realise, मतलब इनके बेनिफिट्स कितने होंगे ये अभी they are yet to be realise, but on paper on face लगता है कि crypto के ये बेनिफिट्स हैं जो वहाँ पे चर्चा हुई। उसके बाद प्रॉब्लम, तो crypto के अंदर प्रॉब्लम क्या है, ये पॉइंट मुझे भी पसंद आया एक्चुअली में। ये पॉइंट रखा Ishwar Prasad from Cornell University और Hilary Allen from American University. उन्होंने बोला कि crypto हाईली सेंट्रलाइज्ड है इन नेचर में, डिस्पाइट the fact कि it claims to be decentralised platform. Highly centralised in the sense जो ये कहीं ना कहीं एफटीएक्स को लेके बोल रहे थे, सीफाई के इकोसिस्टम को लेके बोल रहे थे, और प्लस काफी सारे जो crypto एसेट्स हैं, जो टोकन्स हैं, वो भी कहीं ना कहीं सेंट्रलाइज्ड मैनेज होते हैं। उनका फाउंडर होता है, वो you know token money raise करता है, एंड उसके बाद you know we all know कि वो एक तरीके से सिक्योरिटी के उसमें फॉल करते हैं। काफ़ी ज़्यादा crypto सेंट्रलाइज है, ये यहाँ पे प्रॉब्लम्स इन crypto को डिस्कस किया गया। crypto के डाउट ऑन पोटेंशियल, मतलब ये भी डिस्कस हुआ कि crypto का क्या वाकई में कोई पोटेंशियल उसका बेनिफिट है, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया कि there is also an exist, exist, existential question on whether crypto assets are indeed the optimal solution for existing challenges. क्या जो एग्जिस्टिंग चैलेंजेस हैं ग्लोबल फाइनेंशियल वर्ल्ड में, क्या crypto एसेट्स उसके लिए ऑप्टिमल सोल्यूशन है भी कि नहीं, या, या सिर्फ we are just talking about it और we are just assuming it. तो ये भी डिस्कस हुआ यहाँ पे। Plus crypto is not a legal tender, ये क्लियर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि निर्मला सीतारमन जी ने जो फाइनेंस मिनिस्टर है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये बात बोली कि, कि जो crypto है उस पे सारे मेंबर्स का एक मत ये है कि crypto फाइनेंस लीगल टेंडर नहीं है, राइट। लीगल टेंडर वो ये कि जो भी चीज़ जो सॉवरेन बैंक, जो कि सेंट्रल बैंक ने अगर इशू नहीं करी है, वो लीगल टेंडर नहीं हो सकता। तो लीगल टेंडर वही है जो सॉवरेन बैंक या सॉवरेन नेशन का जो बैंक है, जो सेंट्रल बैंक है, उसने अगर इशू करी। इस पे सारे देशों का एक मत है। तो ये क्लियर हो गया है कि लीगल टेंडर तो ये कहीं से भी होने वाला नहीं है। जितने भी G20 के नेशंस हैं, चाहे अभी फाइनल पॉलिसी फ्रेमवर्क बना नहीं है, लेकिन अभी एक पॉइंट पे ये क्लियर क्लैरिटी हो गई, राइट। उसके बाद हो गया जी complete ban was also discussed. जो आप समझना चाहते थे, जिसके लिए आप ये इस वीडियो में आए। देखिए, ये आरबीआई के जो गवर्नर थे, उन्होंने ये बोला प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि भाई there was there were opinions expressed saying that the option of a ban or prohibition could should also be considered. अब एक बात बताओ, वहाँ 19 देशों के प्रतिनिधि, उनके गवर्नर, उनके डेप्यूटी गवर्नर, यूरोपियन यूनियन, मतलब इतनी बड़ी जनता बैठी है वहाँ पे पैनल के अंदर, एक मंथन हो रहा है, ब्रेनस्टॉर्मिंग हो रही है। तो ये नेचुरल सी बात है कि बैन का ऑप्शन भी कंसिडर किया गया होगा। बट क्या बैन होगा? नहीं, क्योंकि अगर बैन होना ही होता तो इस मंथन की क्या जरूरत थी? जब बहुत सारे ऑप्शंस आप डिस्कस करते हो तो उसमें बैन का भी प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस किए होंगे। सो ये कहना कि crypto ban हो रहा है, no, absolutely not. It is one of the option that was discussed. Option तो वहां पे बहुत सारे डिस्कस हुए होंगे उस इस फोरम में, लेकिन बैन हो रहा है is not the right way to put it, right? तो ये बिल्कुल गलत है कि जी बैन हो रहा है। Ban was one of the option that was discussed and RBI के गवर्नर ने कंफर्म किया है, राइट, which is okay, क्योंकि it is one of the option that was discussed. हो रहा है कि नहीं हो रहा? No, it is not getting banned right away, right? और मुझे नहीं लगता, क्योंकि मैं उस पर भी आऊंगा लास्ट में कि G20 क्यों इसे बैन नहीं करेगी, उस पर भी आते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि यहाँ पे ये डिसाइड हुआ है कि एक फाइनली एक पेपर सबमिट होगा, जॉइंट टेक्निकल पेपर, जो कि आईएमएफ और स्विट्जरलैंड की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड, तीन दो लोग एफएसबी और आईएमएफ मिलके ये टेक्निकल पेपर सबमिट करेंगे सितंबर 2023 में, और 23 में अक्टूबर में दोबारा से जो गवर्नर्स हैं, सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर्स हैं, वो मिलेंगे और इस पे चर्चा करेंगे इस टेक्निकल पेपर पे। सो you can expect के final policy paper in October 2023, तो इस चीज़ पे कोई ना कोई एक कहीं ना कहीं कंसेंसस बनता हुआ आपको दिखेगा, राइट। सो ये था डिस्कशन। अब मैं आता हूँ कि अब फाइनली बैन होगा नहीं होगा, एक मेरे व्यू पॉइंट क्या है इस पे और इस पूरी G20 के ऊपर जो मीट हुई इसके अंदर क्या पर्सपेक्टिव है। देखो, एक चीज़ क्लियर मैं आपको बता दूं, फिर से मैं एक स्क्रीन शेयर करके आपको बता देता हूं कि ये देखिए, अब ये G20 का ये देख रहे हो यार, अगर आप देखो ना इन नेशंस के अंदर ऑस्ट्रेलिया ऑलरेडी crypto में काफ़ी प्रोग्रेस कर रहा है, इसके अर्जेंटीना वहाँ पे इन्फ्लेशन बहुत हाई है, वहाँ पे अर्जेंटीना के अंदर you know bitcoin के अंदर ट्रेड हो रहा है, बिटकॉइन के एक्सचेंजेस हैं सब, वहाँ पे बिटकॉइन के अंदर काफ़ी प्रोग्रेसिव है आउटलुक। ब्राज़ील के अंदर भी crypto को लेके काफ़ी आउट, यहाँ पे ईटीएफ्स हैं कनाडा में, चाइना के अंदर अभी हमने देखा कि crypto को लेके हॉस्टाइल था, लेकिन बैन वहाँ पे भी नहीं है, you can possess crypto. इन्होंने आईसीओज और crypto ट्रेडिंग और माइनिंग को बैन किया हुआ है, लेकिन अब चाहे जब से हांगकांग की जहाँ से लाइसेंसिंग की का आया कि हांगकांग के अंदर crypto एसेट्स के लाइसेंस इशू किए जा रहे हैं, तब से ऐसा लग रहा है कि चाइना का रुख बदल रहा है। फ्रांस के अंदर भी crypto को लेके काफ़ी आगे है, जर्मनी के अंदर जो वहाँ के कंपनीज हैं you know वो बैंक्स जो हैं वो कस्टोडियल सर्विसेज दे सकते हैं और crypto को लेके काफ़ी प्रोग्रेसिव है। इंडिया के अंदर भी बैन नहीं है, इकोसिस्टम यहाँ पे भी है, फ्लरिश कर रहा है। अब उसके ऊपर ब्रेक्स लगाए गए हैं टैक्सेस के थ्रू और टीडीएस के थ्रू, लेकिन ये कहना कि बैन हो गया तो इंडिया में भी बैन नहीं है। इंडोनेशिया इंडोनेशिया के अंदर भी बहुत crypto प्रोग्रेसिव मोड में, इटली चाहे जापान हो, जापान के अंदर तो प्रॉपर लाइसेंस इशू हो रहे हैं, वहाँ पे एफटीएक्स जैसे सिनेरियो से यूजर्स बच गए क्योंकि वहाँ पे लाइसेंस इशू होते थे। और यहाँ पे स्टेबल कॉइन्स को लेके भी you know algorithmic stable coins के लिए भी को लेके भी एक इशू नोटिस जारी हुआ है कि algorithmic stable coins will not prevail in Japan. Stable coins पे पॉलिसी है, क्लियर गाइडलाइंस हैं। मेक्सिको में फ्लरिश हो रहा है, रिपब्लिक ऑफ कोरिया के अंदर से भी हमने देखा कि काफ़ी सारा crypto जो है वो फ्लरिश हो रहा है और वहाँ पे एक लाइसेंस इशू हो रहे हैं प्रॉपर। रशिया के अंदर भी वहाँ पे बिल जो है वो बन रहे हैं, पास हो रहे हैं, वहाँ पे जो ट्रेड है उसको you know crypto के अंदर करने की बात चल रही है। सऊदी अरेबिया जो है वो नेक्स्ट crypto हब बनना चाहता है, सऊदी अरेबिया ने अपनी इंटेंट जाहिर करी है। साउथ अफ्रीका के अंदर भी crypto प्रोग्रेस कर रहा है, टर्की के अंदर भी काफ़ी बिटकॉइन फ्लरिश किया है because of high inflation there, और अभी 5.9 million US dollar worth of crypto Turkey के अंदर गया है as as a donation. तो डोनेशन को बैन तो नहीं करा टर्की ने, पूरी दुनिया से 6 मिलियन यूएस डॉलर आए हैं crypto के थ्रू, वहाँ पे डोनेशन के थ्रू। यूनाइटेड किंगडम ने पहले ये घोषित कर दिया कि वो crypto हब बनना चाहते हैं, वो भी दुनिया का, राइट। वहाँ से काफ़ी सारी कंपनी फ्लरिश कर रही है यूनाइटेड किंगडम से। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के बारे में तो हम दिन रात बात करते रहते हैं, और यूरोपियन यूनियन के अंदर जो यूरोपियन नेशन है वो भी अपना वहाँ पे कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी गाइडलाइंस लेके आ रहे हैं स्टेबल कॉइन्स और उस और crypto के प्रति, right. So all in all मैं आपको जो ये बताना था कि आपको इतनी सारी कंट्रीज के अंदर एक भी कंट्री दिखी जिसने बोला हो कि हम आउटराइट बैन करना चाहते हैं। तो जो बैन वाली चीज़ है ये आउट ऑफ क्वेश्चन है। इतने सारी कंट्रीज ने बल्कि एक ऑप्शन को डिस्कस किया होगा, बट टू बैन करना, क्योंकि अगर बैन करना होता तो ये अपने अपने रिस्पेक्टिव देशों में उसको प्रोग्रेस क्यों करने दे रहे हैं, फ्लरिश क्यों करने दे रहे हैं, लाइसेंस क्यों इशू कर रहे हैं, स्टेबल कॉइन्स पे गाइडलाइंस क्यों इशू कर रहे हैं, राइट। काफ़ी सारे देश काफ़ी आगे पहुंच चुके हैं पॉलिसीज के अंदर, राइट। तो मुझे नहीं लगता कि बैन होगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, बैन हो क्या सकता है? देखिए, बैन जब हम कहते हैं crypto, आप कई बार ये सुन, लोगों से कहते हुए सुना होगा crypto ban नहीं हो सकता, बिल्कुल गलत है। crypto के अंदर हर चीज़ जो है वो बैन अनबैन की अगर मैं बात बताऊं तो crypto के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें बैन हो सकती हैं, जैसे कि सी फाई है, बैन हो सकता है। आप लाइसेंस इशू मत करो, नोटिस जारी कर दो, कोई स्टेकिंग, लेंडिंग या किस तरह की कोई प्लेटफॉर्म एक्सचेंज गवर्न नहीं करेगी, बैन हो सकता है। सी फाई बैन हो सकता है। उसके बाद आप बोलो कि जी प्रोजेक्ट्स हैं, प्रोजेक्ट्स को आप बैन कर सकते हो, भाई आप डेवलपर्स को बैन कर सकते हो, आप नोटिस जारी कर दो कि कोई भी crypto कंपनी के लिए काम नहीं करेगा, उसके लिए कोड नहीं लिखेगा, राइट। उस पर्टिकुलर जुरिस्डिक्शन के अंदर कोई पाया गया तो वो दोषी करार होगा, बैन हो सकता है। डेवलपर इकोसिस्टम, वीसीज को आप बैन कर सकते हो किसी crypto कंपनी में इन्वेस्ट करने से। आप ट्रेडर्स को बैन कर सकते हो किसी भी कंपनी में, प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने से, राइट। आप उनको जो चीज़ बैन कर सक करने वाली है, आप उसमें सीफाई है, डेवलपर्स हैं, एक्सचेंजेस हैं, राइट, ट्रेडर्स को आप बैन कर सकते हो, बैंक्स को आप बोल सकते हो कि सर्विसेज नहीं देनी, राइट।
मेन जो चीज़ है, जब हम कहते हैं कि बैन हो सकता है कि नहीं हो सकता, तो आप क्या डिसेंट्रलाइज प्रोटोकॉल्स को बैन कर सकते हो, सॉफ्टवेयर को बैन कर सकते हो जो कि इंटरनेट पे रह रहा है? जैसे कि मैं बात बोलता हूँ, क्या आप बिटकॉइन को बैन कर सकते हो क्या? नहीं। आप इथेरियम को बैन कर सकते हो? आप बाकी जो प्रोजेक्ट्स हैं बैन कर सकते हो। क्यों? जैसे कि सपोज करो कोई एक एल वन है, उसकी पंद्रह नोड है जो उसने खुद अपॉइंट करी हुई है, सौ नोड है, दो सौ नोड है जो उसकी खुद सेल्फ अपॉइंटेड है, और ज़्यादातर एल वन की नोड्स सेंट्रलाइज है। अगर आप किसी एल वन के फाउंडर को पकड़ के जेल में डाल देते हो, उसकी पूरी मैनेजमेंट को उठा लेते हो या उसको डायरेक्ट करते हो कि अपनी ये जो नोड्स हैं इनको बंद करो, राइट, रातों रात बंद करो, तो अगर वो बंद हो जाती हैं तो बंद हो सकती हैं? हाँ हो सकती हैं, क्योंकि जो नोड्स हैं वो सेल्फ अपॉइंटेड है। कोई भी प्रोटोकॉल की अगर सारी नोड्स आपने उड़ा दी, उसका पूरा लेजर ही आपने उड़ा दिया, तो आप बंद कर सकते हो, खत्म कर सकते हो, बिल्कुल खत्म कर सकते हो, राइट। तो प्रोटोकॉल्स को बंद करना भी आसान है। आप ये इस भ्रम में मत रहना कि प्रोटोकॉल जिंदा रहेंगे जी, प्रोटोकॉल्स को कुछ नहीं होता। अगर आपने फाउंडर को उठा के जेल में डाल दिया, उसकी सारी मैनेजमेंट को उठा के आपने जेल में डाल दिया, आपने नोटिस दे दिया कि इसको बंद करो, अपनी नोड्स को उठा के सब नोड्स को बंद करो, कोई भी एक नोड एग्जिस्ट अगर करी तो तुम्हें उठा के पचास साल की पच्चीस साल की सजा है, राइट, ठीक है। तो बैन हो सकता है भैया, उठाया जा। अब आप ये कहोगे बड़ा सर आप तो बड़ा ऐसे एग्जांपल दे रहे हो तो पॉसिबल नहीं है। है बात पॉसिबिलिटी और, और उसकी नहीं आ रही कि पॉसिबल है कि नहीं। मैंने आपको बताया पॉसिबल है, होगा नहीं होगा वो डाउटफुल है, राइट। क्योंकि अगर सपोज बिलियन डॉलर इकोसिस्टम है, अगर कोई सौ बिलियन यूएस डॉलर का इकोसिस्टम है, कोई एल वन है जो पचास बिलियन यूएस डॉलर पहुंच गई, राइट। हमने पीछे देखा है कितने सेंट्रलाइज हैं ये प्लेटफॉर्म्स। हमने देखा कि इन्होंने टाइम कभी कभार ये पूरा का पूरा एल वन इकोसिस्टम इन्होंने रीस्टार्ट किया है। पीछे अगर कोई हैक हो रहा है तो अपनी नोट्स को you know direct करके उस ट्रांजैक्शंस को ब्लॉक कराया, राइट। पूरा का पूरा चेन को बंद करा, फिर उसको रीस्टार्ट करा। मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन काफ़ी सारी एल वन्स हैं ऐसी, राइट, जिन्होंने प्रूव किया कि वो हाईली सेंट्रलाइज है, ठीक है। तो जब इस तरह की चीज़ें, तो जब ये ब्लॉकचेन को रोक सकते हैं, रीस्टार्ट कर सकते हैं, तो उसे कंप्लीटली बैन भी कर सकते हैं, उसे उस पूरा का पूरा इकोसिस्टम खत्म कर सकते हैं, राइट। सो अनटिल अनलेस कि वो एक लेवल की डिसेंट्रलाइजेशन पे नहीं पहुंच जाते, जैसे कि आज के डेट में बिटकॉइन है, राइट। इथेरियम भी काफ़ी हद तक डिसेंट्रलाइज है, राइट। और प्रूफ ऑफ स्टेक में आने के बाद उसके डिसेंट्रलाइज और सेंट्रलाइजेशन में डिबेट रहती है, बट काफ़ी हद तक डिसेंट्रलाइज है, ठीक है। लेकिन उसके अलावा जो पूरा इकोसिस्टम है, राइट, वो डिबेटेबल है। और मैंने आपको बताया हाइपोथेटिकल है कि हाँ वो होगा नहीं होगा वो ठीक है, हो सकता है, हाँ हो सकता है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो मेरा आपसे यही यही हमेशा से निवेदन रहा, यही चीज़ें रही हैं कि आप जब भी किसी चीज़ को समझो तो उसको डेप्थ में जाके समझो, उस, उसकी डिटेल को डेप्थ में जाके समझो कि ये एक्चुअल में बात किस चीज़ की कर रहे हैं, राइट, कि कौन सा इकोसिस्टम बैन हो सकता है, कौन सा इकोसिस्टम बैन नहीं हो सकता, राइट। और ये समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। प्लस अभी के उसमें अगर पर्सपेक्टिव में देखा जाए कोई ऐसी खबर नहीं है कि वो बैन हो रहा है, सिर्फ एक ऑप्शन था जो कि डिस्कस किया गया, राइट। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से पूरी क्लैरिटी मिली होगी कि आने वाले समय में क्या होगा, कैसे होगा और आपको कितना पैनिक करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, कैसे आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। इन सारी चीज़ों के लिए आप बने रहिए Bitinning के साथ। अगर आपको ये कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट करते रहना, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना। ये चैनल एक्सपोनेंशियल तरीके से ग्रो कर रहा है सिर्फ आपके प्यार की वजह से, तो और वो इसलिए ग्रो कर रहा है क्योंकि आप हर वीडियो के बाद कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, राइट, शेयर करते होंगे, तभी ये वीडियो ये एक्सपोनेंशियल तरीके से ग्रो कर रहा है, ठीक है। Thank you यार, thank you for this love. ये प्यार बना के रखिए। Thank you very much.